हेलो फ्रेंट्स आम डॉक्टर अरुन कुमागिरी डिरेक्टर सर्जिकल उंकालोजी एक आकाश हेल्थ केर नियो डेली तोड़े ऐल स्पीक अबॉट कॉलों कैंसर जिसको की हिंदी में बडियांत का कैंसर कहते हैं इसका इंसिदेंस पुरुसों में आठवा सबसे कॉमन कैंस की रूप में जाना जाता है हिंदुस्तान में मैलाव में इंसिदेंस कम है जबकि इसके इंसिदेंस अभी रिसेंट ताइम्स में बड़े हैं ओइंग तो दे वेस्टर लाइफस्टाइल और डाइटरी हैबिट्स और वो इस एक रिस्क मेंनली यह कोलोन कैंसर पॉरेडिक कैंसर है जो की बियूंड 50 यह की एज में डाइगनोज होता है बट सम्टाइम्स इन फैमिलियल के इसमें फैमिली हिस्ट्री होती है वो अर्लियर भी इसका इंसिदेंस होता है इसके साइन्स और सिम्टम्स यूजली नॉन स्पेसिफिक होते हैं लेकिन जब सिम्टम्स आते हैं तो अल्टेट बावल हैबिट्स लाइक डाइरिया अल्टरनेटिंग विद कॉंस्टिपेशन ब्लड इन स्टूल अनेक्स्पेंड वेट लॉस वजन का कम होना खून की कमी इत्यादी इसके लक्षण हो सकते हैं इसका डिटेक्शन कॉलनोस्कोपी के द्वारा किया जा सकता है और जब पढ़नेपे सिटी स्कैन या पेट सिटी स्कैन भी अडवाइस किया जाता है डाइग्नोसिस होने के बाद यह कैंसर 90% केसे में क्यूरेबल है अगर जल्ली ट्रीग्नोसिस हो जाए इसका मेंट बाल फूंट मेंट найти रिमेंन स अज़री ऑपरेशन के द्वारा जो इनी वाल पॉसीन है ऊसको निकाल दिया जाता है और बाकी के ने आथि पॉस्चिन को जोड़ दिया जाता है अजब इसक्या को सकती है है British कवी को कोई बारिक्य मकार् प्रिवंशन के लिए healthy diet is required, apart from that regular exercises and healthy weight maintain करना जरूरी होता है Screening can be performed at the age of 50 years with the help of sigmoidoscopy, colonoscopy and fecal-opal blood test So I would recommend if you have any such symptoms beyond 2-3 weeks time, please show to your doctor Thank you very much Thank you